दोस्तों 31 जुलाई 2022 को वीडियो बनाकर हमने आपको बताया कि Nifty के ऊपर अभी सावधानी का समय आ चुका है, क्योंकि हमें लगता है कि आने वाले दिनों में Nifty के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन हो सकता है। हमने आपको बताया था कि 17,350 से 17,500 का एरिया Nifty के लिए रेजिस्टेंस है और अगर अगले हफ्ते Nifty इसके अंदर आता है तो Nifty के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन होगा। सोमवार को Nifty के अंदर एक अच्छी तेज़ी बनी और Nifty ने क्लोजिंग दी 17,340 के पास। आप देख सकते हो उसके बाद से चार दिन Nifty एक रेंज के अंदर ही कंसोलिडेट हुआ, जहां पर मंगलवार को Nifty की क्लोजिंग थी 17,345, बुधवार को Nifty की क्लोजिंग थी 17,388, गुरुवार को Nifty की क्लोजिंग थी 17,382 और शुक्रवार को Nifty की क्लोजिंग थी 17,398। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हो 17,340 से 17,400 के एरिए में ही Nifty ने पिछले हफ्ते पाँच बार क्लोजिंग दी है। उसी तरह से हमने आपको बैंक Nifty के बारे में बताया था कि बैंक Nifty के लिए सैंतीस हज़ार चार सौ से अड़तीस हज़ार का एरिया महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है और यहाँ पर बैंक Nifty को रेजिस्टेंस मिलना चाहिए और यहीं पर bank Nifty correction and consolidation करना चाहिए। आप देख सकते हो Nifty जब से ये एरिया में आया है, Nifty करेक्शन एंड कंसोलिडेशन ही कर रहा है। उसी तरह से डॉलर इंडेक्स के बारे में हमने आपको बताया था कि डॉलर इंडेक्स ने रेक्टेंगल पैटर्न से ब्रेकडाउन दिया है, लेकिन डॉलर इंडेक्स अभी उसके डेली चार्ट के ऊपर उसके 50 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास आ रहा है, तो उस वजह से डॉलर इंडेक्स में एक अच्छा उछाल आ सकता है और उसी वजह से Nifty और बैंक Nifty के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन हो सकता है। आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के अंदर उसके 50 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से कितना अच्छा उछाल आ चुका है। तो दोस्तों आप देख सकते हो हम हमारे छोटे वीडियो से आपको कितनी महत्वपूर्ण जानकारी लगातार देते रहते हैं। अगर हमारे वीडियो से आपको थोड़ा भी फ़ायदा होता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। चलो अब ये वीडियो से पता करने की कोशिश करते हैं कि आने वाले दिनों में Nifty और बैंक Nifty कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। अभी जो आप वीडियो में देख रहे हो वो Nifty का डेली का चार्ट है। जैसे कि हमने आपको बताया है 17,350 से 17,500 का एरिया Nifty के लिए रेजिस्टेंस का एरिया है। अगर Nifty इसके ऊपर निकलता है तो Nifty के लिए तुरंत और एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है। अक्टूबर 2021 से जब Nifty के अंदर गिरावट की शुरुआत हुई, आप देख सकते हो एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन Nifty को लगातार रेजिस्टेंस दे रही है। तो अगर Nifty 17,350 से 17,500 के एरिया के ऊपर निकलता है तो यही फॉलिंग ट्रेंड लाइन Nifty के लिए रेजिस्टेंस का काम कर सकती है। ये रेजिस्टेंस जोन आता है 17,600 से 17,700 के बीच में। तो दोस्तों ये एरिया Nifty के ऊपर बहुत तेज़ी में आने का तो बिल्कुल भी नहीं है। Nifty के डेली चार्ट से अगर हम Nifty के एक घंटे के चार्ट के ऊपर जाते हैं तो हमें पता चलता है कि Nifty right angle ascending broadening wedge pattern में काम कर रहा है। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हो Nifty 17,150 के पास सपोर्ट ले रहा है। उसी समय पर वो सपोर्ट से वो उछाल लेकर उसके पुराने हाई को लगातार तोड़ रहा है। तो अगर आने वाले दिनों में Nifty 17,150 के पास आता है तो हमें लगता है Nifty के अंदर ट्रेडिंग के लिए खरीदारी की जा सकती है। Nifty जब तक 17,150 के ऊपर है हमें लगता है Nifty के अंदर नई गिरावट नहीं आएगी। Nifty जैसे ही 17,150 के नीचे बंद होता है तो Nifty के अंदर नए गिरावट की शुरुआत होगी। और जैसे कि हमने आपको बताया 17,350 से 17,500 का एरिया रेजिस्टेंस जोन है। उसी तरह से अगर ये टूटता है तो 17,600 से 17,700 ये महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस एरिया है। Nifty की तरह ही अगर हम बैंक Nifty के एक घंटे के चार्ट के ऊपर जाते हैं तो हमें पता चलता है कि बैंक Nifty एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। ये रेक्टेंगल पैटर्न की ऊपरी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है 38,200 का और नीचे की ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है 37,200 का। तो जब तक 38,200 नहीं टूटता हमें लगता है बैंक Nifty के अंदर वहाँ से बिकवाली आएगी और 37,200 से खरीदारी। और जैसे ही बैंक Nifty कोई एक तरफ ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देता है 1000 पॉइंट का मूव वो तरफ आएगा। तो ये वीडियो का सारांश ये है कि Nifty और बैंक Nifty हमें लगता है कि अगले हफ्ते भी करेक्शन एंड कंसोलिडेशन करेंगे। Nifty के लिए 17,350 से 17,500 ये महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस जोन है और अगर Nifty इसे तोड़ता है तो भी इसके ऊपर तुरंत 17,600 से 17,700 का दूसरा महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है। तो Nifty 18,000 तक तो ज़रूर ऊपर जाएगा, लेकिन हमें लगता है कि अगले हफ्ते Nifty में 18,000 नहीं आएगा। उसी तरह से बैंक Nifty के लिए भी करेक्शन एंड कंसोलिडेशन जारी रहेगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.